आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में दिया हुआ है an elevator car whose जो floor to the ceiling is distance is equals to 2.7 metre, ठीक है, starts ascending with constant acceleration of 1.2 metre per second square, ठीक है, ऊपर जा रहा है। 2 second after the start a bolt begins to fall from the ceiling of the car, then the free fall time of the bolt is, ठीक है, अगर ये लिफ्ट है, ठीक है, ये क्या कर रहा है, 2 सेकंड बाद स्टार्ट होने के बाद ये bolt begins to fall from the ceiling of the car, तो यहाँ से ये बोल्ट है, ये गिर रहा है, ठीक है, तो ये ऊपर जा रहा था, ठीक है, ए से एक्सेलरेशन ए इक्वल्स टू दिया है 1.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है, तो इस पे जब जैसे ही बोल्ट, तो इसके रिस्पेक्ट में इसको एक सूडो फोर्स लगेगा, जैसे at the instant begins to fall क्या लगेगा सूडो फोर्स, इसका मान लेते हैं मास एम इंटू ए, और इस पे एक मास होगा इसका तो ग्रेविटी फोर्स लगेगा, ठीक है, तो इस पे ग्रेविटी फोर्स लगेगा, ठीक है, तो ये टोटल डिस्टेंस इसको कवर करने में कितना टाइम लगेगा, टोटल डिस्टेंस कवर करने में टाइम हमें निकालना है, और टोटल डिस्टेंस कवर दिया है ये 2.7 मीटर है, ठीक है, ये हो गया डी। तो इसका नेट एक्सेलरेशन क्या हो गया, ए नेट हो गया ए प्लस जी, ठीक है, इस बोल्ट का, ठीक है, तो यहाँ से हम जानते हैं इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो होगा, तो डिस्टेंस क्या होता है, half S equal to half A T square, ठीक है, ये दिया है 2.7 one by two into A दिया है ए प्लस जी, और ये दिया है टी स्क्वायर, हमें यही टी निकालना है, तो यहाँ से आ जाएगा T equal to 2.7 into two divide बटे ए का वैल्यू दिया है 1.2 प्लस 9.8, ठीक है, तो यहाँ से ये टी आ जाएगा, ये हो जाएगा, बन जाएगा 11, आठ दो दस, नौ दस एक ग्यारह बन जाएगा, तो ये हो जाएगा 2.7 इंटू टू डिवाइड बटे इलेवन, ठीक है, वैल्यू आ जाएगा यहाँ से 0.7 सेकेंड, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा थर्ड।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।